नमस्कार शामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनो आपका स्वागत है दोस्तों मैं हूँ भासकरानन डोभाल और आप देख रहे हैं हस्त रेखा का ये अंक शामुद्रिक विज्ञान का ये अंक अपने फसंदीदा यूट्यूब के चेनल गो व्लॉक्स में एक सुन्दर सी मेल हतेली आप पुरुष जातक है और आपकी रियल हतेली मेरे शामने विवी चना के लिए आई हुई है हतेली का अगर सांदार तरीके से इसका आकार देखते हैं तो ये आईताकार हतेली बन रही है और हल के रूप में चोकोर भी दिखाई दे रही है इसको कहते हैं और थोड़ा जिग्यासा वाला परवर्ति आपके बिक्तितों में जलकती हुई दिखाई दी रही है जो जिग्यासाएं है वो जिग्यासा परवर्ति रहेगी और ये अच्छी चीज है करियर का जहां तक हम मामला देखते हैं तो जिसमें मस्तिस्क से बहुत ज़्यादा काम किया जाता हो और उसमें सरीर की जरूरत भी पड़ती हो सारी रिक कारे की भी हल की जरूरत पड़ती हो या जिसमें बोलने से बहुत ज़्यादा काम चलता हो ऐसा करियर आपके लिए बहुत ज़्यादा सोटेबल रहेगा तरक्की देने वाला रहेगा और उन्नती भी आप खूब करेंगे ये दिख रहा है अब यहाँ पे इस पश्ट तरीके से अगर हम देखते हैं तो आपकी जो मस्तिस्क की रहा है ये पूरी हतीली को पार कर रही है तो ये आवस्ता जब आती है तो व्यक्ति प्रायो बहुत ज़्यादा सोचने वाला होता है तो यहाँ पे दिखाई दे रही है कि आप बहुत ज़्यादा सोच रहें बरतमान में जादतर आप हर समय कलपनाओं में डूबे रहते हैं और इस समय आपका मन भी एक आगर्चित कम हो पा रहा है लेकिन ये बात लिखित है कि आप एक स्रेश्ट सपलता भी हासिल करेंगे लेकिन आपकी जो कलपना की ताकत है वो भी जवरदस्त रहेगी ये आपकी मस्तिस्क कीरेखा बता रही है आपकी हतेली में एक बुद्धा दित्ययोग बन रहा है लेकिन फलित अवस्ता में अभी नहीं है और आप जिस छेत्र में जा रहे हैं ये बुद्धादित्य योग ही आपकी मदद करता है आप अगर सच में अपने जो लक्षा है उसकी प्राप्ति करना चाहते हैं तो कुछ चीजें मैं बताऊंगा उस पे अमल करें और निश्चित ही आपको अपने जिवनकाल में बड़ी सपलता हासिल होगी थोड़ा मेहनत जादा लेगेगी थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन जबरदस्त सपलता आपको हासिल होगी इससे कोई नहीं रोक सकता है लेकिन डुलमुल रवया रहा और ऐसे ही किवल कलपनाई रही और किवल सोचते रहे तो चीजें नहीं होंगी आपको अब समय आ गया है एक्टिब अवस्ता में आ जाएं और उसी लक्षे की तरब बढ़ते जाएं निश्चित ही आपका जो है योग बन रहा है यह सपल करवाएगा देखेगा बुद्धादित्यर्योग क्या है और क्या इसका प्रभाव पड़ता है यहाँ पे ये वाला जो हिस्सा है आपका ये है बुद्ध का परवत और बुद्ध के परवत में सानदार रेखाई है सेवा भाव आपकी जीवन में रहेगा आपका बिबेक इस प्रकार से रहेगा जैसे एक ब्यापारी का रहता है ने वो गुण है दो-चार भासाओं के जानकार भी यहां पी दिखाई दे रहे हैं चाये टेकनिकल भासा हो चाये लोग कुवाली भासा हो लेकिन दिख रहा है और ऐसे लोग अपनी जीवन काल के बुड़ापे के अंतिम छण तक अपने हाथ का पैसा इन लोगों के पास रहता है अपने उपर डिपेंड रहते हैं तो यह चीज भी यहां पे इस पश्ट दिखाई दे रही है लेकिन यह थोड़ा सा उबरावा है तो छोटा काम भी करेंगे तो नेम फिम पाने की इक्षा बहुत ज़ादा रहेगी और यह रहनी चाहिए आपके हतेली में है लेकिन यहां पे यह चीज बैठ चुकी है तो थोड़ा आपका कम्यूनिकेशन स्किल्स आपकी वाने की ताकत और आपकी जो व्यक्तित्व है आपकी जो लक्जरी लाइफ है उसको यह प्रभावित करता है तो हरी सबजी है, हरे फल है, हरी दाले है इनका सेवन जादा करें तो जो बुद्धादित्य योग आ रहा है उसमें आपका यह मदद करेगा साथ में एक दिव्य योग ध्यानी के रिया एक योगा दे रहा हूं उसको भी जरूर करेंगे तो अच्छा लाब होगा चले यह उंगली पूरी तरों से जुक रखिये है आपकी इस उंगली की तरफ ध्यान से देखेगा तो जीवन में धन कमाने की ललक बनी रहेगी इसका लाब प्राप्त करेंगे दिख रहा है इस पश्ट यह इसके पहले पौर्वे तक पहुँच रही बलकि उंची है बहुत स्रेष्ट है इसका मतलब होता है देखेगा ऐसे लोगों को आप प्रेक्टिकल रूप में देखेंगे तो यह लोग आपको ब्यापारी लोग मिलेंगे जो ब्यापार कर रहे होते हैं या ब्यापारिक जैसे कामकारियों में जो है ये लोग होते हैं अगर ऐसा ब्यक्ति ब्यापार में ना उत्रा नोकरी कर रहा हो चाहे वो प्राइविट नोकरी कर रहा हो या जो है सरकारी नोकरी कर रहा हो ऐसा ब्यक्ति अपनी जीवन का आल में अधिकारी लेवल का ब्यक्ति होता है अच्छे पद पे रहता है बहुत बड़ी पदवी को ये ब्यक्ति हासिल करता है जीवन में ऐसे लोगों का उच्च वर्ग का ब्यक्ति तो रहता है स्रेश्ट और सफल ब्यक्ति होते हैं ये दो चीजों के कारण क्योंकि बुद्ध है ने बाणी और वाणी कुछ भी करा सकती है बुद्ध है ने आपकी सुन्दर्ता आपका ब्यक्तित्व ये जब आकरशित करता है किसी को तो चीजें अपने आप ठीक होने बैठ जाती हैं उसके फिबर में आने बैठ जाती हैं तो दो चीजों की उजोसे आप सफल रहेंगे एक तो आपका कम्यूनिकेशन इसकिल्स इसके दम पे आप सफल होंगे दूसरा अपने बलबूते पे कुछ करने वाला जो गुण आपके अंदर है इसके कारण आप सफल होंगे लेकिन बुद्ध का जो हिस्सा है इसको ठीक करना है दो चीजों से हरी सबजी, हरे फल, हरी दाले और दिब्यय योग ध्यान के रिया ठीक अब है आपका ये वाला परवत इसको कहते हैं सूर्य का परवत इसकी उंगली देखे इस तरों से जुक रखी है और भीच की उंगली की तरफ खुद देखेगा अगर मैं प्रिंट ना भी करो तो भी आपको दिखाई देगा इसका जुकाओ तो जब इसका जुकाओ मिडल फिंगर की तरफ रहता है इसका रिंग फिंगर का तो भीक्त के अंदर यस पाने की चाह रहती है नेम फिम पाने की चाह रहती है अमेशा अपने कारियों में बड़ा विस्तार मिल जाए उसको ठीक है न उसका नेम फिम हो जाए ऐसी चाहा रहती है आपके अंदर है अब यहाँ पे देखेंगे तो इस उंगली से ये बड़ी है और मिडल फिंगर से छोटी है तो क्या होता है इसमें ब्यक्ति के अंदर रिस्क लेने की ताकत रहती है ब्यक्ति के अंदर चीजों में जोखिम उठाने की ताकत रहती है और उसमें धड़ाम से गिर भी जाए असफलता की प्राप्ते भी हो जाए तो ऐसा ब्यक्तिक गिर कर पनो उठने की ताकत रखता है मनि हिम्मती सुभाओ और यही चीज आपके अंदर है सुर्य के कारण तो रिस्क लेना आप जानते हैं जोखिम उठाना जानते हैं उसमें अगर असफल भी हो जाए तो गिर कर उठना भी जानते हैं समलना भी जानते हैं और यह अच्छे गुण आपकी हतीली में है अब इसमें बुद्दादित्य योग कहा है देखेगा प्रैक्टिकल रूप में देखेगा जो भी इस वीडियो को देख रहा है अपने करियर में यही चीजें प्राप्त करता है जब ये उंगली किसी भी रूप में इस उंगली के पहले पौर्वे तक पहुँच रही होती है ये वाली उंगली इस उंगली से बड़ी होती है इस से छोटी होती है जैसे आपकी है और ब्रस्पति का परोत इसी परकार से सुन्दर होता है भव्य होता है तो 99.9% मामले में ऐसे ब्यक्ति सरकारी नौकरी या इससे समंदित छेत्रों में कार्य करते हैं अगर आप इन छेत्रों में मेहनत कर रहे हैं अपनी मेहनत को बढ़ा दीजेगा डबल कर लीजेगा अपना फोकस को सिद्ध अपने करियर पे रखेगा अपनी मन की एक गरता को बस में रखेगा एक गरमन से आप तपस्या करियेगा एक्टिब रहिएगा येकीन न 9.9.9% मामले में आपको सपलता मिलेगी और इन छेत्रों में आप सपल होंगे अब किन छेत्रों में? ब्रस्पती से समंधित, क्योंकि बुद्धादित्य योग में ब्रस्पती का रोल आ रहा है, बले ही बुद्धादित्य योग बन रहा है बुद्ध और आदित्य का, लेकिन करियर का छेत्र ये निर्धारित करता है, चाहे सरकारी हो या इससे समंधित में हो ब्यक्ति बड़ी पदवी में रहता है उच्च सिकरों पे पहुँचता है चाहे सिक्षा का छेतर हो चाहे इंजीनियरिंग का छेतर हो चाहे चिकित्सा का छेतर हो चाहे मैनेजमेंट का छेतर हो चाहे बानिज्य का छेतर हो या कानून का छेतर हो ठीक है न जैसे परसास आप काम कर रहे हैं या काम करने की सूच रहे हैं, तो मेहनत करिएगा, काम्याबी आपको मिलेगी ही मिलेगी, ये निश्चित है, लेकिन इसके लिए मेहनत कम मत होने दीजेगा, मन की एकागर्चित्ता भंग मत होने दीजेगा, मेहनत में रुकावट मत कीजेगा एक लक्ष को निर्धारण करके चलिएगा आप निश्चित ही थोड़ी देर जरूर लगेगी लेकिन जबरदस्त सपलता आपको मिलेगी और उसका कारण एक और भी है यहाँ पर अगर हतीली के हम रेखा देखते हैं तो एक चीज और दिखाई दे रही है जरा ध्यान से इसको मिटाता हूं फिर बताता है आपकी जो करियर और धन की रेखा है इस तरों से सीधा ब्रिस्पती पे जा रही है और जब ये ब्रिस्पती पे जाती है तो इस प्रकार से रहती ये भाग्य योग का निर्मान करती है ये बता रही है कि यकीनन आप अपने जीवन में धनवान बनेंगे समाज में परतिष्टा पाएंगे धन पाएंगे निश्चित तोर पे दिखाई दे रहा है हो सकता आप अगर अध्यात्म के छेत्र में अगर चले जाते हैं किसी मठ के मठादीस हो जाएंगे राजनीती में जाते जाने की कोशिस करेंगे भले ही सुर्य आपका ठीक नहीं है बुद्ध आपका कमजोर है लेकिन तो भी अगर इन दोनों चीजों को ठे करते हैं तो बड़ी सपलता पाएंगे और सिक्छा के छेत्र में अगर चले जाते हैं तो जाने माने सिक्छक हो जाएंगे यह स्पष्ट तरीके से यहाँ पे बता रहा है तो क्या कर रहा है जो चीजे यहां दिखाई दे रहे हैं वो जबरदस्त है बड़ी लाब देने वाले है यह इस पष्ट दिख रहा है लेकिन ठेहरे है यहाँ पे भी देखेगा इसको आपका केतो का छेत्र इस पष्ट बता रहा है देखे भाई स्वयम की मेहनत और स्वयम के परिस्रम के बलपी ही स्रेष्ट सपलता है यदि आप सोचेंगे कि किसी की महरबानी से किसी के सयोग से मैं बड़ी पद्वी हासिल कर लोगा तो इस गलत फैमी में मत रहे आपको स्वयम की मेहनत और स्वयम के परिस्रम से ही स्रेष्ट सपलता हसिल होगी हाला कि जो प्रारंभिक जीवन है आपका वो जाजा जादा संगर्स में रहेगा लेकिन इसी संगर्स से उठकर आप हर सुक को पाएंगे हर सुक का जीवन में भोग करेंगे ये इस पष्ट बताई बता रहा है अभी कुछ टैम तक संगर्स की इस्तिती और चिंताईं भी बनी रहेंगे स्वस्त्य के मामले में अगर देखे जाएं तो आपका चाह स्वस्त्य का मामला हो आरुग्य का मामला हो या तंदुरस्ती का मामला हो मौसमी बिमारिया नजला है जुखाम है ठीकने खासी है इस चीज की सिकायत ज़्यादा रह सकती है मौसमी बिमारिया वाइरल बिमारिया आपको ज़्यादा अटेक कर सकती है तो इससे आपको अपने को समाल कर रखना है बहुत बड़ी प्रॉब्लम नहीं दिखाई दे रही है ठीकन अभी नहीं दिख रही है हाँ लेकिन स्वयम की मेहनत से आप जो है निश्चिती सफल होंगे ये इस पश्ट चीजें दिख रहा है अब एक चीज देखेगा कि धार्मिक भावनाई भी आपके अंदर अच्छी रूप में दिखाई दे रही है अच्छी धार्मिक भावनाई रहेंगी इस स्वर में विश्वास बना रहेगा और अपने आरद्य के परती समरपन की भावना भी दिख रही है चाहे स्वास्त्य का मामला हो आरोग्य का मामला हो तंदुरस्ति का मामला हो धन संपत्य का मामला हो परिवार का मामला हो बैबाहिक जीवन का मामला हो इसमें आपका मिला जुला रूप दिख रहा है ठीक है नहीं? और आगे चलकर राज योग है तो सभी चीजों में जबरदस्थ फाइदा दिखाई दे रहा है अब ये नहीं कहूंगा मैं कि समस्याई नहीं आएंगे भाई मनुष्य जीवन है समस्याई हर बिक्ति की जीवन में आती है आपकी जीवन में भी आएंगे लेकिन अनिष्ट नहीं कर पाएंगे कुछ दिन परेशान कर सकते हैं लेकिन जैसे आई थी वो इसे चले भी जाएंगे ये इस पश्ट दिख रहा है आर्थिक मोर्चे पे मैंने पहले कर दिया कि प्रतिष्टा और धन दोनों जबरदस्थ कमाएंगे एक चीज देखें सभी उंगलियों का जो जुकाओ है इस उंगलियों की तरफ दिखाई दे रहा है आपके जीवन में स्वतंतर बिचारधारा के बिक्तित्व दिख रहा है आपकी जो बिचारधारा है बड़ी स्वतंतर है अपनी ही बातों को मनवानी की इच्छा जादा रहेगी क्योंकि लीडर्शिप की क्वालिटी आपके अंदर दिखाई दे रही है खास करके आपकी अतीली में थोड़ा खर्चिला सोहव जादा रहेगा तो थोड़ा इस पे लगाम जरूर रखे एक सुखत जीवन जीने की चाहा बनी रहेगी और सुखत जीवन जीने के लिए प्रेतन सेल बिक्तित्व भी बना रहेगा एक चीज पर विसेश ध्यान दीजेगा जीवन में आप अपना नुकसान अपनी जल्दबाजी में कर सकते हैं ठीकन निरणयों के कारण आपका नुकसान हो सकता है बड़ा सूच समझ कर आपको अपनी जीवन काल में निरणय लेना है और देखेगा जो भाग्योदई की इस्तिति आ रही है 36 एर में आ रही है आपकी जीवन का 42 वावर्स, 36 वावर्स और 56 वावर्स आपके लिए जबरदस्त चीजे लाएगा सुरवाती दोर थोड़ा सा पीड़ादाई रह सकता है घर परिवार का भी सुक थोड़ा सा कम मिल सकता है लेकिन उसके बाद चीजे शानदार दिखाई दे रही है यहाँ पर देखेंगे तो कहीं न कहीं जो है यह इस प्रकार से यह इस प्रकार से जो है यहाँ पर जाता हो दिख रहा है एक तो जो माबाप की सेवा है वो सेवा भाव आपके अंदर अच्छा रहेगा यह सबसे बड़ी बात है दूसरा यहाँ पर एक विश्णु का तिलग बन रहा है तो जो आपके पंच तत्व हैं पंच भूत जिने हम कहते हैं जिन से सरीर बना है फाइब एलिमेंट जो आपके आठों चक्र है जो आपकी पांच ग्यानी इंद्रिया है पांच कर्म इंद्रिया है उनके अनुसार देखा जाए तो भगवान विश्णु आपके इश्टदेव है जितनी जादा सरनागती जाएंगे जीवन में उतनी दिव्यता और उतनी भ भव्यता को अउश्य प्राप्त करेंगे दूसरी बात अगर अच्छी रहा पर चलते हैं अच्छे कार्य को करते हैं तो किसी भी काम में आपको अउश्य सपलता मिलेगी आपको हराना आपकी बिरोधियों के लिए शंबव नहीं रहेगा इसके अलावा आप समाज में मान भी जरूर पाएंगे अत्यंत भग्यसाली लोगों में से आपकी गिंती होगी आपकी हिर्दे रेखा ये भी कह रही है ब्रिस्पति से मिलकर आप चाहे जीवन में ब्यापार करें चाहे नोकरी करें चाहे और भी काम करें समाज में एक स्रेष्ट जीवन ब्यतीत करेंग मस्तिस्क रेखा के उपर हमने पहले ही चर्चा कर ली है जीवन रेखा इस प्रकार से यहाँ पे टूटी हुई है और यहाँ पे मचले का चिन बन रहा है लेकिन टूटने के साथ साथ दो मंगल की रेखाएं हैं तो इसका प्रभाव आपकी जीवन पर कदा पी नहीं परिवार के प्रति समर्पन की भावना रहेगी जैसे जैसे उम्र बड़ेगी धर्म और अध्यात्म में बहुत अच्छी रूची बड़ेगी और जीवन में निश्चित ही अपने घर का सुक आपको प्राप्त होगा अपने कमाईवे पैसों से ठिक यह रेखाएं इस पश् किरपा आपके उपर बनी हुई है इसका आप जो है मैसूस भी करेंगे दूसरी यह लकीर इंगित कर रही है आप में न तो परतिबाह की कमी है न तीब्रबुद्धी की कमी है दोनों चीजें आपके पास हैं यहां तक कि सोचने और समझने की जो ताकत है वो हनुमानी जी न एक बार येदि कोई डिसिजन ले लेंगे कोई निरणे लेंगे तो उसे अंततक निभाने का सामर्थ्य भी रखेंगे आगे चल कर ये भी दिखाई दे रहा है कि आपका जो व्यक्तित्व है वो भी अपने आप में अच्छा खासा प्रभावसाली रहने वाला है इसमें तो कारे के परति धीरी धीरी जुजहरोपन बढ़ रहा है जिस कारे को एक बार हाथ में ले लेंगे जब तक पोरा नहीं होता तब तक छोड़ेंगे नहीं इसका लाब भी दिखाई दे रहा है एक धीरे से देखेंगे तो बुद्ध की और रेखा जा रही है आयू को निर्धारन कर लेंगे उसमें जबर्दस्त सपलता दिख रही है बोलने के धंके कारण जीवन में धन भी कमाएंगे लेकिन भौश्य में पेट से समंधित बिकार भी आ सकते हैं इसकी तरफ थोड़ा ध्यान दे कुछ रेखाएं सूरे पे जा रही है लेकिन सूरे अभी उस हिसाब से नहीं दिख रहा है दिब्य सूरे किरिया में आपको दे रहा हूं सूरे को पुष्ट और सुन्दर करना आपके लिए बहुत जरूरी है तो इसको करेगा लाब होगा इसके बाद अगर देखे अच्छी लकीरे दिखाई दे रही है राजनेतिक तोर पर भी आपको जबरदस्त लाब यहाँ पर मिलने वाला दिखाई दे रहा और तालिस से चोवन वर्ष के बीच में प्रोपर्टे का भी बहुत बड़ा लाब दिख रहा है यहाँ पर अगर हम देखते हैं इस परकार से तो यह इस पश्ट बता रहा है कि आपके अंदर ऐसा ग्यान प्रसासन जैसी चेतरों में यह भी दिखाई दे रहा है चाहे कितने भी गरीब परिवार में आपने जन्म लिया हो तो भी अत्यंत उच्च पद को प्राप्त करेंगे और समाज में बहुत बड़ा सम्मान भी पाएंगे यह भी इस पश्ट यहाँ पे दिखता हुआ नजर आ रहा है दोसरा अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो इस प्रकार से प्रोपर्टी भी आपको मल्टिपल प्रोपर्टी का लाब जिवन में होता हुआ इस पश्ट दिखाई दे रहा है तो चिंता किस बात की जो चीजें बोले उसको करिएगा घोमने फिरने के भी बहुत प्राकरम बहुत अच्छा रहेगा एनरजेटिक स्ववाव रहेगा यहाँ पे थोड़ा दिल है कभी कभी यह आपको क्रोध की अगने में डाल सकता है तो दिव्य सुर्य किर्या दे रहा हूं उसमें इसका उपाई दोंगा इसके बारे में हमने बता दिया है सनी भी आपका बहतरीन है सुर्य मैंने बताई दिया है इसका मैं उपाई दे रहा हूं इसके बारे में मैंने बताई दिया है आपकी चंद्रमा की इस्तित देखें तो यहाँ पे अच्छे खासी यातराई दिखाई दे रही है जिवन में बहुत सांदार यातराई है और चंद्रमा आपका बेहतरीन इस्तिति में आ रहा है तो मानसिक रोप से बहुत ज़्यादा मजबूती देता हुआ दिख रहा है confidence level बहुत अच्छा रहेगा इसके और इंगित कर रहा है सरीर में आगे थोड़ा सा ये आ रहा है और यहां पे ये चीज़ disturbance के इस्तिति में आ रहा है थोड़ा समस्याएं रह सकती है लेकिन फिर भी इसकी वोजो से मन मजबूत रहेगा चंद्रमा आपका मजबूत इस्तिति में आ रहा है तो पाचनतंतर भी मोटे तोर पर ठीक रहेगा और सरीर का हार्मोनल सिस्टम भी बढ़िया होता जाएगा ये यहाँ पर दिखाई दे रहा है चंद्रमा आपका जितना अच्छा जितना सोम में जितना खुबसूरत रहेगा आपके अंदर creativity रहेगी आप creative रहेंगे चंद्रमा आपका इतना सांदर इस्तिति में हमेशा रहा तो मा होंगी तो मा का सुक मिलेगा जंद्रमा आपके हतिली में अच्छी स्तिति में है आगे और बे अच्छा आएगा तो सकारात्मक सोच रहेगी चलकापट से दूर रहेंगे और जिवन में महिलाओं का जो सुक है जो सयोग है वो भी प्राप्त होता रहेगा यहां पर दिखाई दे रहा है देखा जाए तो मैंने आपके हतिली का पूरा बिस्लिशन करके आपको बता दिया है और उपाई में बिदिवत तरीके से लिख करके आडियो के माद्यम से आपको भीज रहा हूँ करने की कोशिस करे निश्चित ही लाब होगा इस वीडियो में बस इतना ही नई वीडियो के साथ पनोवपस्तित होंगा तब तक के लिए नमस्कार